तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बता रहा हूँ samsung की एक ऐप के अपडेट के बारे में, जिस ऐप का नाम है multi control app. Multi control app दोस्तों, ये ऐप क्या होती है, कैसे काम करती है और इस ऐप का मेन यूज क्या है, सब आपको आगे बताने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट आ रहा सबसे पहले आपको मिले, और हो सके मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी फॉलो कर लेना, और सबसे जरूरी मेरे को व्हाट्सएप पे भी फॉलो कर लेना, जिसका नया चैनल क्रिएट हो चुका है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA tech में। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया, अब मैं आपको बताने वाला हूँ multi control app के नए अपडेट के बारे में। तो उसके लिए सबसे पहले आपको जाना है अपने मोबाइल के गैलेक्सी स्टोर में। गैलेक्सी स्टोर में जाने के बाद आपको जाना है मेन्यू में एंड then जाना है अपडेट्स वाले ऑप्शन पे। अपडेट्स वाले ऑप्शन में जाएंगे तो आप देखेंगे आपको एक नया अपडेट मिल रहा होगा multi control app के अंदर। अगर आप यहाँ पर क्लिक करके देखेंगे तो ये ऐप के अंदर आपको एक नया अपडेट्स मिल रहा होगा। और नीचे की तरफ आएंगे तो इस अपडेट को कब रोल आउट किया गया है, ग्यारह अक्टूबर को रोल आउट किया गया है, जिसका साइज है six point fifty five M B का। मेरे पास ये अपडेट अभी रिसेंटली आया है, इससे पहले ये अपडेट नहीं आया था। अब इस ऐप का मेन काम क्या है, multi control helps slide the cursor from screen to screen and control Galaxy Tab and Galaxy Book with just one keyboard. तो इसका मेन काम है, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे होंगे, मैं आपको ले गया हूँ यहाँ पर एडवांस फीचर में, ये स्क्रीनशॉट पे, और ये इस तरीके से काम करता है। इसका मेन काम ये है, अगर आप samsung का गैलेक्सी मोबाइल और गैलेक्सी बुक या बोल सकते हैं गैलेक्सी डिवाइस यूज कर रहे हो, गैलेक्सी टैब यूज कर रहे हो, तो आप उन सब के बीच में एक कोऑर्डिनेशन बना सकते हो और इसके थ्रू डेटा इजीली ट्रांसफर कर सकते हो। मतलब कि कैसा कि अगर आपने इस ऐप में कुछ अपडेट किया है या बोल सकते हैं इस मोबाइल में आपने कुछ यहाँ से कॉपी किया है, तो आप दूसरे वाले मोबाइल में, दूसरे वाले डिवाइस में या टैब में, तो वहाँ आप इजीली पेस्ट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये स्क्रीनशॉट्स हैं। अगर आप यहाँ से देखेंगे, यहाँ से अगर आपने कुछ कॉपी किया है तो वहाँ पेस्ट कर सकते हैं। एक ही कर्जर से आप दोनों स्क्रीन को यूज कर सकते हैं। तो मैं पहले तो कर लेते हैं इसको अपडेट और फिर मैं आपको इसका थोड़ा सा डेमो बताता हूँ। अगर आप देखेंगे यहाँ पर फीचर में क्या नए चेंजेस किए गए, you can easily input text on Galaxy Tab with Galaxy Book keyboard. अगर आपके पास गैलेक्सी बुक कीबोर्ड है उसके थ्रू आप गैलेक्सी टैब में भी डेटा इंसर्ट कर सकते हैं। You can copy and paste text and image between Galaxy Tab and Galaxy Book. Galaxy Tab और गैलेक्सी बुक के अंदर आप इजीली कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। You can drag and drop between Galaxy Tab and Galaxy Book. तो यहाँ पर आप गैलेक्सी बुक और गैलेक्सी टैब के अंदर ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं, जैसा कि अपने सिस्टम पे करते हैं, एक फोल्डर से दूसरे फोल्डर में आप कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। इस तरीके से ये काम करता है। तो कंडीशन क्या है, इसके लिए आपके पास multi control सेटिंग को ऑन करना चाहिए। Galaxy and Galaxy Tab Galaxy Book should be sign in the same account, आपका सेम samsung अकाउंट से वो लॉगिन होना चाहिए। तो अब इसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ जाना है सेटिंग्स पे।
सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर कनेक्टिंग डिवाइस में। कनेक्टिंग डिवाइस में जाने के बाद आपको मिल जाएगा multi control, ये आपको फीचर मिल रहा है और आपको इसको ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद ये है कि आपके मोबाइल का वाईफाई ऑन होना चाहिए और उसके बाद सेम samsung अकाउंट आपके दूसरे मोबाइल में भी या दूसरे टैब में भी सेम होना चाहिए। यहाँ पर use the keyboard and mouse connected to one Galaxy device to control all your other Galaxy device, drag and drop with file system. मतलब कि अगर मैंने ये वाले samsung galaxy में कोई माउस लगा के रखा है तो वो मेरे दूसरे samsung galaxy डिवाइसेस पे भी वर्क करेगा, जैसा कि आपको नीचे ऊपर डेमो दिख ही रहा होगा। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं, इजीली आप ट्रांसफर कर पाएंगे एक ही जगह से। Device need to have WiFi, Bluetooth and multi control turn on. इसके लिए आपके मोबाइल की तीन परमिशन ऑन होनी चाहिए, WiFi, Bluetooth and multi control turn on होना चाहिए। और साथ में how to connect how to connect a Galaxy book और tablet. Go to multi control setting on your Galaxy book और Galaxy tab, connect them to your phone. बस आपको वहां पर जाके भी multi control को ऑन कर देना है और उसके बाद वहां पर आप ऑन हो जाएंगे और उसके थ्रू आप डेटा यहाँ पर पेस्ट आउट और कर सकते हैं। तो मेन काम ये है multi control का। अगर आपके पास गैलेक्सी बुक, गैलेक्सी टैब है और गैलेक्सी फ़ोन है तो आप तीनों को कोऑर्डिनेशन करके अपना डेटा इजीली ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो यही होती है multi control ऐप। मुझे तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी नई अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.
तो उसमें उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ like ज़रूर करें, और लगता है कि आपको मेरी वीडियो कुछ कमी है तो डिसलाइक कर सकते हैं। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं या फिर डायरेक्टली इंस्टाग्राम या फेसबुक पे डी एम करके पूछ सकते हो। सबसे जरूरी चीज़, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट यार सबसे पहले आपको मिले और हो सके तो मुझे व्हाट्सएप पर भी फॉलो कर लेना। तो thank you.